JAI SHRI KRISHNA। कैसे हैं आप सब लोग? हम आप सभी लोगों के लिए ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि आप सभी लोग बहुत स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपने जीवन में आप आगे बढ़ें, अपने करियर में आप ढेर सारी सक्सेस हासिल करें। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल spiritual love 1111 में। डियर, हम लेकर आ गए हैं कई दिनों बाद आप सब लोगों के लिए करंट फीलिंग्स। हम्म, कुछ लोग कमेंट बॉक्स में बोल रहे थे, कुछ लोग पर्सनली व्हाट्सएप पर आकर बोल रहे थे कि दीदू करंट फीलिंग पर वीडियो बना दीजिए। दो चार दिन हो गए ना करंट फीलिंग पर वीडियो नहीं बनाई थी। चलिए आज हम बताते हैं कि उनकी करंट फीलिंग्स क्या हैं आपके लिए, अब वो इस वक्त आपके लिए क्या Feel कर रहे हैं, क्या महसूस कर रहे हैं और उनका ने-, उनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा आपके लिए। ठीक है, तो देखिए, जिनके भी बारे में आप जानना चाहते हैं उनके बारे में सोचिए, लंबी सी गहरी सांस लीजिए और एक ऑप्शन चूज़ कर लीजिए। आज ऑप्शन थोड़ा यूनिक है, हम्म? तो एक ऑप्शन चूज़ करिए और देखिए कि इस वक्त उनके दिल में, दिमाग में आपको लेकर क्या चल रहा है, क्या सोच रहे हैं और उनका अगला कदम क्या होगा आपके लिए। ठीक है, देखिए, अगर किसी वजह से जो ऑप्शन आपने चूज़ किया है वो मैच ना हो तो एक बार आप दूसरा वाला ऑप्शन भी सुनकर देखिए, क्या पता वो मैच कर जाए। हम्म, क्योंकि जनरल रीडिंग होती है ना। और देखिए, हम बार-बार आप लोगों को समझाते हैं कि प्लीज़ जो लोग कमेंट बॉक्स में नंबर बांटते हैं, गुरु माँ, मैम जी और पंडित जी, जय कामाख्या देवी, पता नहीं कौन-कौन से नंबर, वो सब नंबर्स हमारे नहीं होते हैं, वो फ्रॉड्स लोग होते हैं। प्लीज़ आप लोग उनके चक्कर में ना फंसें। अभी कल ही हमारे पास किसी का मैसेज आया था कि दीदी हमने इस नंबर पर पेमेंट कर दी थी पर हमें रीडिंग नहीं मिली, उस इंसान ने नंबर ब्लॉक कर दिया हमारा। तो अब ये बताइए, जब हम साफ-साफ आप लोगों से बोल रहे हैं कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा नंबर मिलेगा अगर आपको पर्सनल रीडिंग लेनी है तो, हम कमेंट बॉक्स में या फिर हमारा कोई भी मेंबर, हमारी टीम का कोई मेंबर, कोई भी आपको कमेंट बॉक्स में हमारा नंबर नहीं देगा, इतना समझ लीजिए। और फिर भी आप लोग फंस जाते हैं तो अब बताइए हम क्या कर सकते हैं। हम्म, तो प्लीज़ ऐसे दुष्टों से सावधान रहें, वो हमारा नंबर नहीं होता है और वो आपकी रीडिंग भी नहीं करेंगे। रीडिंग क्या, वो कुछ नहीं करेंगे, वो आपसे पैसे ले लेंगे और अपना नंबर स्विच ऑफ कर देते हैं और फिर आपको ब्लॉक कर देते हैं और आप क्या कर सकते हैं, कुछ नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो प्लीज़ बी केयरफुल। ठीक है, तो I hope आपने पाइल चूज़ कर लिया होगा। जय श्री कृष्णा।
ऑप्शन नंबर वन, कैसे हैं आप? I hope आप बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। डियर, आपने जिनके बारे में सोचकर पाइल नंबर वन चूज़ किया है, हम्म, वो अभी आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, उनके दिल में, दिमाग में आपको लेकर क्या चल रहा है, उनका अगला कदम क्या होगा आपके लिए, सब कुछ डिटेल में बताने वाले हैं। हम्म, सबसे पहले एक बात हम आपको बताएं, इधर बहुत स्ट्रांगली हमें न्यू कनेक्शन की वाइब आ रही है, न्यू कनेक्शन है, लेकिन अभी वन साइडेड लव है, पर थोड़ा थोड़ा सा फील आप भी कर रहे हैं। आप जिनके लिए देख रहे हैं ना, हो सकता है कि उनकी तरफ से आपको प्रपोजल भी मिल चुका हो, लेकिन आप में से 80% लोग ऐसे हैं जो पसंद तो करते हैं उन्हें, लेकिन अपने पास्ट के बैड एक्सपीरियंस की वजह से उन्हें कहीं ना कहीं इग्नोर कर रहे हैं, लेकिन मन ही मन में पसंद करते हैं, मन ही मन में चाहते हैं और इस वजह से रीडिंग देख रहे हैं। इधर स्ट्रॉन्ग साइन की बात करें, स्ट्रॉन्ग साइन जो आए हुए हैं यहाँ पर वो है Gemini, Libra, Aquarius, air sign, Mithun, Tula, Kumbh राशि और Aries, Leo, Sagittarius, fire sign, मेष, सिंह, धनु राशि, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, वृषभ, कन्या, मकर राशि, अर्थ साइन, लेकिन कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसियस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, वाटर साइन बहुत कम है। ठीक है, तो यहाँ पर ये ये साइन और एलिमेंट्स आए हुए हैं जो हमने आपको बता दिया है। हमें ऐसा लगता है कि ये एक, कोई ऐसे इंसान हैं जो अब आपको ऑनलाइन मिले हैं या फिर आप दोनों एक ही जगह पर काम करते हैं, या आपके बिजनेस पार्टनर हों या फिर आप जहाँ जॉब करते हैं ये वहाँ पर कोई इंसान हो जो कि आपको बहुत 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 ज़्यादा पसंद करते हैं। इनकी जो पर्सनालिटी है ना बहुत अट्रैक्टिव है, समझ रहे हैं, बहुत स्मार्ट है, गुड लुकिंग है ये, और इनके अंदर पॉजिटिविटी गज़ब की है। बहुत मेहनती इंसान है ये, लेकिन ये आपकी बहुत बहुत रेस्पेक्ट करते हैं। थोड़ा सा हम इनकी डेट ऑफ बर्थ के बारे में बात करें, इनकी डेट ऑफ बर्थ जुलाई हो सकती है, अक्टूबर हो सकता है, कुछ लोगों के लिए अगस्त है, हाँ, और कुछ लोगों के लिए अप्रैल है। बहुत स्ट्रॉन्ग यहाँ पर मई है, मई बहुत सारे लोगों के लिए, अक्टूबर भी बहुत स्ट्रॉन्ग है बहुत सारे लोगों के लिए। तो ये यहाँ पर इनकी डेट ऑफ बर्थ हो सकती है। इनके नेम का इनिशियल अगर हम आपको बताएं तो इनके नेम का इनिशियल ई बहुत स्ट्रॉन्ग है, एम हो सकता है, एच हो सकता है, टी बहुत स्ट्रॉन्ग है, टी समझ रहे हैं, एस हो सकता है, सी भी हो सकता है। तो ये इनके नेम का इनिशियल है। हो सकता है कि इसमें से उनके नेम का कोई ना कोई फर्स्ट लेटर हो, ठीक है।
अब इनकी जो फीलिंग्स हैं, ये आपके लिए क्या सोचते हैं और क्या सोच रहे हैं, एक सॉन्ग के थ्रू सुनाए। हमें लगता है कि हमने दो तीन दिन से सॉन्ग नहीं सुनाए। हम्म, चलिए सुनाते हैं। आंखें बंद करिए, ये क्या सोचते हैं आपके लिए। दिल ने ये कहा है दिल से, मोहब्बत हो गई है तुमसे। दिल ने ये कहा है दिल से, मोहब्बत हो गई है तुमसे। मेरी जान मेरे दिलबर, मेरा एतबार कर लो। जितना बेकरार हूँ मैं, खुद को बेकरार कर लो। मेरी धड़कनों को समझो, तुम भी मुझसे प्यार कर लो। ये जो पर्सन है ना, ये आपसे कहना चाहते हैं कि दिल ने ये कहा है दिल से, मोहब्बत हो गई है तुमसे। मेरी जान मेरी दिलबर, मेरा एतबार कर लो। जितना बेकरार हूँ मैं, खुद को बेकरार कर लो। मेरी धड़कनों को समझो, तुम भी मुझसे प्यार कर लो। हम्म, ये आपसे बहुत प्यार करने लगे हैं। ये आपके साथ एक स्ट्रॉन्ग कनेक्शन महसूस करने लगे हैं। पता है, इन्हें लगता है कि आप दोनों एक जैसे ही हैं। इनको भी पास्ट में बहुत दर्द मिले हैं। इनके लाइफ का जो एक्सपीरियंस रहा ना, स्पेशली लव लाइफ को लेकर बहुत ख़राब रहा, बहुत ज़्यादा। लेकिन जब आपको देखते हैं तो लगता है कि नहीं, आपका इनसे भी ज़्यादा ख़राब रहा। ये आपको बहुत स्पिरिचुअल पर्सन समझते हैं, बहुत डिवाइन समझते हैं। इन्हें ऐसा लगता है कि आप बहुत आध्यात्मिक हैं, बहुत धार्मिक हैं, ईश्वर के प्रति आपकी बहुत आस्था है, आप ईश्वर से, डिवाइन से, universe से बहुत स्ट्रांगली कनेक्ट हैं। आप दोनों के दरमियान एज डिफरेंस इशू है, हम्म, और इंटरकास्ट इशू भी है, रिलीजन इशू भी है बहुत सारे लोगों के दरमियान। जो लोग ऑनलाइन मिले हैं इनके दरमियान लॉन्ग डिस्टेंस इशू भी है, लेकिन हंड्रेड परसेंट ये न्यू कनेक्शन है। इधर हमें पुराने कनेक्शन की वाइब नहीं आ रही है। इन्हें अच्छे से पता है कि ये आपको प्यार करते हैं, ये आपको चाहते हैं, लेकिन आप आज भी अपने पास्ट में स्टक हैं।
आप आज भी अपने पास्ट से निकल नहीं पाए हैं। इन्हें लगता है कि आप कितने प्यारे हैं, कितने मासूम हैं और आप कितना सारा प्यार डिज़र्व करते हैं। आपके अंदर कितना प्यार है हर चीज़ के लिए, हर इंसान के लिए, जीव जंतुओं के लिए। आप कितने लविंग हैं। कोई आपका दिल कैसे तोड़ सकता है, कोई आपको चीट कैसे करके चला गया, इन्हें ये लगता है। आपका मदरली नेचर, आपका केयरिंग नेचर इन्हें बहुत अट्रैक्ट करता है आपकी तरफ। और सबसे बड़ी बात पता है क्या है, हमें ऐसा लगता है कि वाकई आप मेडिटेशन वगैरह करते हैं। अगर मेडिटेशन नहीं करते ना तो आप बहुत पॉजिटिव इंसान हैं और आप पूजा पाठ बहुत करते हैं, ईश्वर के प्रति आपकी बहुत आस्था है और कहीं ना कहीं इन चीज़ों की वजह से आपका ऑरा बहुत स्ट्रॉन्ग है। आपका जो ऑरा है बहुत शाइन करता है, बहुत पॉजिटिव है। और आपको पता है जिनका ऑरा पॉजिटिव होता है ना, उनसे मिलकर हर किसी को सुकून महसूस होता है, उनसे बात करके हर किसी को बहुत सुकून मिलता है। इन्हें लगता है कि आप एक बहुत प्योर सोल हैं, बहुत ज़्यादा, लेकिन आप अटके हुए हैं, आप स्टक हैं अपने पास्ट में और पास्ट की वजह से आप इन्हें एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। हमें ऐसा लगता है कि आपने शायद इन्हें अभी रिजेक्ट भी कर दिया है। कुछ लोगों के लिए अगर इन्होंने आपसे बोल दिया हो कि ये आपको पसंद करते हैं तो आपने मना कर दिया होगा कि हम सिर्फ दोस्ती रख सकते हैं, इसके आगे कुछ नहीं हो सकता। हम्म देखिए, आपकी लाइफ में हमें ऐसा भी लगता है कुछ लोगों के लिए कि शायद आप मैरिड हैं, आप मैरिड हैं और आप मेल हो फीमेल हो, आपका केस चल रहा है, आपका केस चल रहा है कोर्ट में और आप अपने हस्बैंड या वाइफ से डाइवोर्स ले रहे हैं और कहीं ना कहीं अपने एक्स हस्बैंड या वाइफ को लेकर आप अभी भी परेशान हैं बहुत ज़्यादा। आप दो चीज़ों को लेकर बहुत उलझे हुए हैं, बहुत अटके हुए हैं, आपकी लाइफ में बहुत इश्यूज़ हैं बहुत ज़्यादा और इसी वजह से आपको लगता है कि भाई प्यार में ये होता है कि आपको टाइम देना पड़ता है, आपको टाइम देना पड़ता है। अभी ये अपनी ज़िंदगी में इतने उलझे हुए हैं छोटी-छोटी चीज़ों को लेकर, हम्म, और ये आपके साथ भी न्यू बिगनिंग कर लेते हैं। चार दिन तो सब ठीक चलेगा, लेकिन इनकी लाइफ में इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इतनी जिम्मेदारियां हैं, इतनी परेशानियां हैं, ये आपको उस तरह से टाइम नहीं दे पाएंगे। तो आप भी कल को इन्हें छोड़कर चले जाओगे, आप भी इन्हें दुनिया भर की बातें सुनाओगे। अभी आप अपनी ज़िंदगी में बहुत उलझे हुए हैं और आपको यही लगता है कि आप कल को इन्हें टाइम नहीं दे पाएंगे तो फिर ये भी आपको छोड़कर चले जाएंगे। इससे बेहतर है कि सिंगल ही रहो। हो सकता है कि आप सिंगल मॉम हो, सिंगल डैड हो। हाँ, और कुछ लोग हैं यहाँ पर जो अनमैरिड हैं, लेकिन डियर अभी हाल फ़िलहाल ही आपका ब्रेकअप हुआ है आपके पर्सन से, बहुत पुराना रिश्ता था, हो सकता है कि सात आठ साल पुराना रिलेशनशिप रहा हो, लेकिन वो टूट गया है, अभी टूट गया है और कोई न्यू पर्सन है जो आपकी ज़िंदगी में आना चाहता है, लेकिन आप आप उन्हें इग्नोर कर रहे हैं। इस वक्त आप सिर्फ अपने करियर के बारे में सोच रहे हैं। आप इस वक्त सिर्फ दोस्ती तो कर सकते हैं, लेकिन हमें ऐसा लग रहा आपके लिए कि आप टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते अपनी ज़िंदगी का। आपको यही लगता है कि टाइम वेस्ट नहीं करना है, सिर्फ करियर में सक्सेस हासिल करनी है। लेकिन ये जो पर्सन है ये आपको पाकर मतलब इतने खुश हैं, इन्हें लगता है कि इन्होंने दुनिया की बहुत बड़ी सक्सेस हासिल कर ली है, जैसे जैसे कि आपको पाकर इनकी ज़िंदगी बदल गई है, समझ रहे हैं। और ये आपको किसी कीमत में खोना नहीं चाहते, इसी वजह से किसी न किसी के थ्रू अपना मैसेज आपको भेजते हैं, कैसे न कैसे करके आप तक अपने दिल का हाल पहुंचाते हैं कि आपको बहुत पसंद करते हैं, समझ रहे हैं। तो ये समझ लीजिए डियर कि ये जिनके लिए भी आप देख रहे हैं ना, इन्होंने तो आपके साथ पूरी मैरिड लाइफ जीने तक के ख्वाब देख लिए हैं। हम्म, और आप इन्हें मिले तो इन्हें ऐसा लगता है कि इनकी ज़िंदगी में जो तन्हाई थी वो कहीं ना कहीं भर गई है, जो एक तलाश थी वो आपके मिलने से पूरी हो गई है। इन्हें लगता है कि, कि आप दोनों एक दूसरे के ज़ख्मों पर मरहम का काम करेंगे। आप दोनों का ही दिल टूटा हुआ है तो आप दोनों ही एक दूसरे के दिल की हिफाजत करेंगे। एक टूटा हुआ इंसान ही किसी टूटे हुए इंसान का दर्द समझ सकता है, तो ये आपके दर्द को समझ सकते हैं, समझ रहे हैं, ये आपके दर्द को समझ सकते हैं और ये आपसे ऐसी उम्मीद करते हैं कि आप भी इनके दर्द को समझेंगे। हम्म, इन्हें ऐसा लगता है कि मैं बहुत समय से ईश्वर से दुआओं में कोई ऐसा ही इंसान मांग रहा था जिससे मिलकर मुझे सुकून मिले, जिससे मिलकर मेरी तलाश ख़त्म हो, जिससे मिलकर मुझे ये लगे कि हाँ ये वही है, हाँ ये वही है जिसकी मुझे तलाश थी, हाँ ये वही है। और फाइनली ईश्वर ने मुझे उस इंसान से मिला ही दिया और वो आप हैं। आपको पता है ये छः सात महीने तक इसी तरह कंटिन्यू आप तक अपना मैसेज भेजते रहेंगे। छः सात महीने तक ये आपका इंतज़ार करेंगे। इसके बाद अगर आप इन्हें एक्सेप्ट नहीं करते हैं तो फिर कहीं अभी शायद आपके साथ जॉब करते हैं, बिजनेस पार्टनर या आपके, ये कहीं और शिफ्ट हो जाएंगे। अगर आप मतलब कि सात आठ महीने तक इन्हें कोई रेस्पॉन्स नहीं देते हैं तो उसके बाद इनका जो एक्शन होगा वो ये होगा कि फिर ये आपकी राहों से, आपकी बाहों से बहुत दूर चले जाएंगे, समझ रहे हैं।
फिर आ, ये आपको परेशान नहीं करेंगे। अभी तो ये आपका इंतज़ार करने के लिए रेडी हैं, अभी आपका इंतज़ार करने के लिए तैयार हैं, क्योंकि इन्हें लगता है कि ईश्वर ने हम दोनों को एक दूसरे के लिए ही बनाया है और हम दोनों ही एक दूसरे को अच्छे से समझ सकते हैं। लेकिन आप भी तो मजबूर हैं। हमें पता है कि आप भी इन्हें शायद पसंद करते हैं, आप भी इन्हें पसंद करते हैं, लेकिन आप भी कहीं ना कहीं मजबूर हैं। आपको आपके परिवार का भी ख्याल है, समाज का भी ख्याल है, हर चीज़ के बारे में आपको सोचना पड़ता है। और अब आपको लगता है कि आप अपने बारे में सोचकर सबका नाम ख़राब नहीं कर सकते, क्योंकि इधर एज डिफरेंस है, इंटरकास्ट इशू है, रिलीजन इशू है। तो ये आपकी एनर्जी है। आप इतनी जल्दी न्यू बिगनिंग करने के लिए रेडी नहीं हैं। अभी आप उन चीज़ों से ही बाहर नहीं निकल पाए हैं जो चीज़ें पास्ट की हैं, और फिर न्यू बिगनिंग करना तो बहुत दूर की बात है। ऐसा नहीं है कि एक अपनापन, एक आकर्षण, एक कनेक्शन आप महसूस नहीं करते, आप भी करते हैं, लेकिन आपको इनके प्यार के लिए ऐसा लगता है कि शायद ये फिज़िकल लेवल पर आपसे अट्रैक्ट हैं। आपको कभी-कभी इनके लिए ऐसा लगता है कि ये भी और लोगों की तरह ही हैं, चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात, और चार दिन बहुत प्यार दिखाना, आगे पीछे घूमना, हर ख्वाहिश पूरी करना, उसके बाद मिस्ट्री ख़त्म, प्यार ख़त्म। जैसे कि ज़िंदगी ने आपको बहुत कुछ सिखाया है, ज़िंदगी ने आपको एक गहरा सबक दिया है हर चीज़ के लिए, और इसी वजह से आप इतनी आसानी से अब किसी पर ट्रस्ट नहीं कर पाते, आप इतनी आसानी से किसी पर विश्वास नहीं कर पाते। आपको लगता है कि कोई भरोसा नहीं है किसी का कि कौन कब किस राह पर हमें छोड़ कर चला जाए। यहाँ पर पता है आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको एंजल्स 1010 शो कर रहे हैं। 1010 न्यू बिगनिंग का नंबर होता है। कहीं ना कहीं अगर आप स्टक हैं अपनी ज़िंदगी में, हम्म, तो ईश्वर आपसे कहना चाहते हैं कि बहुत जल्द आपके जीवन में न्यू बिगनिंग होने वाली है। जैसे कि आपकी ज़िंदगी की एक नई शुरुआत होने वाली है और आपको उसके लिए रेडी रहना है, आपको उसके लिए रेडी होना है। कि कभी-कभी होता है ना कि हमारी ज़िंदगी में ईश्वर कुछ लाना चाहते हैं लेकिन हम अपनी चलाते हैं, हम उसे एक्सेप्ट नहीं करते हैं। कहीं ना कहीं हम ईश्वर के डिसीजन को भी एक्सेप्ट नहीं करते हैं। शायद ईश्वर चाहते हैं कि आप इनके साथ लाइफ में आगे बढ़ें, आपकी ज़िंदगी में जो तन्हाई है, जो दर्द है, जो पेनफुल सिचुएशन है, आप इससे बाहर निकलें। आपको भी खुशी से जीने का हक है।
अगर ये इंसान आपको सही लगते हैं, स्पिरिचुअल लगते हैं, क्योंकि आप स्पिरिचुअल हैं, आप इंटेंशन पढ़ने में एक्सपर्ट हैं कि कौन किस इंटेंशन से आपसे बात कर रहा है। अगर आपको ये इंसान सही लगते हैं तो आप इनके साथ लाइफ में आगे बढ़ सकते हैं। कम से कम ऐसी दोस्ती तो कर कर ही सकते हैं आप इनसे, जहाँ पर आप इनसे अपने दिल का सारा हाल सुना सकें, अपने मन की बात कह सकें, अपना मन हल्का कर सकें, अपना दुख बताकर। मतलब आप इन पर इतना ट्रस्ट तो कर ही सकते हैं अगर आपको लगता है कि हाँ ये ट्रस्ट के लायक हैं। क्योंकि देखिए डियर, जहाँ पर जहाँ तक हम रीडिंग की बात करें तो रीडिंग में तो हमें ये इंसान सही लग रहे हैं, लेकिन अब आप तो उन्हें हर वक्त देख रहे हैं, सुन रहे हैं, तो हमसे भी ज़्यादा बेहतर तरीके से आप जानते हैं, क्योंकि आप ऑलरेडी एक डिवाइन सोल हैं, आप ऑलरेडी बहुत सुलझे हुए, बहुत अनुभवी इंसान हैं, समझ रहे हैं। बस इतना समझिए, ये जो पर्सन है ये आपके लिए किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार है, या आपके लिए लाइक कोई भी रिस्क लेने के लिए तैयार हैं। आपके लिए किसी से लड़ना पड़े, आपके लिए कुछ भी करना पड़े, वो सब कुछ करने के लिए तैयार हैं। क्योंकि आपसे मिलकर जो सुकून मिला है इन्हें, वो आज तक इन्हें कभी मिला नहीं था। और फिर अपना सुकून कहाँ कोई खोना चाहता है, बताइए, कोई खोना चाहता है क्या अपना सुकून? तो आपसे मिलकर इन्हें यही लगा कि आपके साथ इनकी मैरिड लाइफ बहुत अच्छी रहेगी अगर आप इनका प्रपोज़ल एक्सेप्ट कर लेते हैं तो, अगर आप इन्हें अपना लेते हैं तो। और इसीलिए तो ये सात आठ महीने तक ट्राई करने के लिए रेडी हैं, लाइक वेट करने के लिए रेडी हैं। ये सात आठ महीने तक हर कदम पर, हर पल आपको ये एहसास कराते रहेंगे कि आपसे बहुत प्यार करते हैं और ये आपके लिए ही आए हैं, ये आपके लिए ही आए हैं क्योंकि शायद ईश्वर ने मिलाया है आप दोनों को, ये आपसे यही कहना चाहेंगे। लेकिन अगर इसके बावजूद भी आप उन्हें एक्सेप्ट नहीं करते हैं तो फिर ये आपकी ज़िंदगी से हमेशा हमेशा के लिए कहीं दूर चले जाएंगे और फिर कभी कभी नहीं आएंगे आपकी ज़िंदगी में। ये ये समझ लीजिए, इनकी ये फीलिंग्स हैं आपको लेकर। हम्म कुछ चीज़ों के लिए ये आपको यकीन दिलाना चाहते हैं, जैसे कि आपको शायद लगता है ना कि सब चार दिन की चांदनी होती है, सब चार दिन के बाद लोग बदल जाते हैं। तो अभी जो इनकी वर्तमान भावनाएं हैं, जो फीलिंग्स आपके लिए, तो उसमें हमें यही लग रहा है कि ये आपको प्रॉमिस करना चाहते हैं या आपको यकीन दिलाना चाहते हैं कि जो आपके साथ पास्ट में हुआ, ट्रस्ट मी, वो आपके साथ फ्यूचर में मैं कभी नहीं होने दूंगी, कभी नहीं होने दूंगा। एक बार चांस तो दो मुझे, एक बार चांस तो दो, एक बार यकीन करके तो देखो, कुछ ही दिन के लिए यकीन करके देखो, कुछ दिनों बाद तो आपको अपने आप ही पता चल जाएगा कि ये इंसान कैसा है। इसी वजह से ये आपसे कहना चाहते हैं कि मैं आपके साथ ज़िंदगी की नई शुरुआत करना चाहता हूँ और ये बिना आपकी मर्ज़ी के पॉसिबल नहीं है। मैं ऐसा इंसान नहीं हूँ, मैं ऐसी इंसान नहीं हूँ कि ज़बरदस्ती किसी के पीछे पड़ूँ, लेकिन हाँ, जो मेरे दिल में है उसे कहने में कोई बुराई नहीं है। और वो यही है कि मैं आपसे बहुत प्यार करता हूँ और बहुत प्यार करती हूँ, आपके लिए स्ट्रॉन्ग कनेक्शन महसूस करती हूँ। हमें ऐसा लगता है कि हम लोग ट्विन सोल हैं और कहीं ना कहीं हम दोनों ने अपनी ज़िंदगी में बहुत स्ट्रगल किया है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो हमने देखी हैं, बहुत दर्द सहा है। तो हम दोनों ही एक दूसरे की हमेशा रिस्पेक्ट करेंगे, एक दूसरे को समझेंगे, ये मुझे लगता है। और मुझे ये लगता है कि कहीं ना कहीं ईश्वर ने ही हम दोनों को मिलाया है। लेकिन अगर फिर भी आप नहीं समझते हो तो ये आपकी इच्छा है, फिर भी मैं सात आठ महीने तक आपका इंतज़ार करने के लिए रेडी हूँ। तो डियर, ये हैं इनकी भावनाएँ, समझ रहे हैं, ये आपके लिए ऐसा सोचते हैं। तो कितने लोग किसी न्यू पर्सन के लिए देख रहे थे, प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए, हमें अच्छा लगेगा। और देखिए, हमने इधर साइन और एलिमेंट्स भी बता दिए हैं। इनका नेक्स्ट एक्शन यही है कि अगर आप इन्हें एक्सेप्ट नहीं करोगे तो ये कहीं और शिफ्ट हो जाएंगे, समझ रहे हैं, कहीं और चले जाएंगे ये। ठीक है, जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में मत सोचिए, क्योंकि डियर लोगों का काम तो कहना ही होता है, वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। आपको लोगों की नहीं, अपनी परवाह करनी है, अपनी परवाह करनी है, अपने खुशियों की परवाह करनी है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट भी कर सकते हैं। ठीक है, जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर टू, कैसे हैं आप? I hope आप बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल spiritual love 1111 में। जिनके बारे में सोचकर आपने पाइल नंबर टू चूज़ किया है, इधर दो कंडीशन है। हम्म, ये कोई भी हो सकते हैं। कुछ लोगों के लिए लगता है कि शायद अपने एक्स के लिए आपने चूज़ किया है, और हमें आप में से ही कुछ लोगों के लिए लगता है कि शायद आपने अपने क्रश के लिए चूज़ किया है। चलिए फ़िलहाल हम दोनों एनर्जी के बारे में बताएंगे। उसके पहले हम यहाँ पर साइन और एलिमेंट्स हैं उनकी बात कर लेते हैं। ठीक है, इधर जो बहुत स्ट्रॉन्ग साइन है वो है Gemini, Libra, Aquarius, Cancer, Scorpio, Pisces. ठीक है, मिथुन, तुला, कुंभ राशि, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, एरीज, लियो, सेजिटेरियस भी बहुत कम है और टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन भी बहुत कम है। सबसे पहले हम उनकी बात करते हैं जो लोग अपने किसी क्रश के लिए, शायद आपका कोई क्रश है और आप उनके लिए रीडिंग देख रहे हैं। ठीक है, आप उनको बहुत पसंद करते हैं, आप उनसे शादी करना चाहते हैं। ठीक है, क्योंकि आपको ऐसा लगता है कि बस ये मिल जाए ज़िंदगी अपने आप बैलेंस हो जाएगी, क्योंकि आप उन्हें बहुत पसंद करते हैं और आप उन्हें मैनिफेस्ट करते हैं।
आप उन्हें लव वाइब्रेशंस भी भेजते हैं क्योंकि आप उन्हें बहुत बहुत पसंद करते हैं, आप उनके साथ शादी करना चाहते हैं। हो सकता है कि जो आपका क्रश है वो बहुत स्पिरिचुअल पर्सन हो, लेकिन उनके साथ आपका इंटरकास्ट इशू, रिलीजन इशू हो सकता है, बट वो आपके प्यार को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। हाँ, वो आपके प्यार को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हमें ऐसा लगता है शायद आपने पहले कभी उनसे अपने दिल की बात कही है, शायद आपने उनसे अपने दिल की बात कभी कही होगी, लेकिन उन्होंने आपके प्यार को ठुकरा दिया, क्योंकि यहाँ पर एट ऑफ कप्स है, समझ रहे हैं। उन्होंने बहुत सारे बहानेबाजी की होगी, या फिर उन्होंने ये कहा होगा कि उनकी लाइफ में कोई और है, या फिर उनकी लाइफ में बहुत सारे इश्यूज हैं जिसकी वजह से वो आपके प्यार को एक्सेप्ट नहीं कर सकते। डियर, बात यह है कि वो आपका प्यार इस वजह से एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं क्योंकि उनकी लाइफ में इश्यूज बहुत सारे हैं और उनके पास ना ऑप्शंस बहुत सारे हैं। देखिए, ये बात बिल्कुल सही बताई थी उन्होंने आपसे कि उनकी लाइफ में कोई है, ठीक है, उनकी लाइफ में कोई है, लेकिन वो इंसान उस तरह से भी नहीं है लाइक जिस तरह से आप इन्हें प्यार करते हैं वो उन्हें इस तरह से प्यार नहीं करता है, बट ये उसे बहुत चाहते हैं, ये उसे बहुत ज़्यादा चाहते हैं और इनके पास ऑप्शंस ऐसे हैं, इनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत सारी हैं, इनकी फैमिली इनकी शादी कहीं और कराना चाहती है, आप इन्हें पसंद करते हैं, ये किसी और को पसंद करते हैं। इन सब चीज़ों की वजह से अपनी लाइफ में बहुत कंफ्यूज्ड हैं, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड हैं और इसी वजह से ये आपके प्रेम को, आपके प्यार को, आपके प्रपोज़ल को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। ये अभी भी बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन की स्थिति में है, लेकिन ये आपको बहुत मिस करते हैं। हम्म, ये आपको बहुत मिस करते हैं। इनकी जो करंट फीलिंग है अभी, तो आप ये समझिए कि अभी तो इनकी एनर्जी इम्बैलेंस है, क्योंकि जिनके पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं ना, वो कभी भी किसी एक इंसान के प्रति उस तरह से लॉयल नहीं हो पाते, समझ रहे हैं, क्योंकि उन्हें हमेशा ये लगता है कि मेरे पास तो ये भी है, मेरे पास तो ये भी है, मेरे पास तो ये भी है। और कहीं ना कहीं इनके ऊपर जो जिम्मेदारियां हैं उनका बोझ भी इनके ऊपर बहुत ज़्यादा है, इस वजह से ये अपने बारे में ज़्यादा नहीं सोच पा रहे हैं। ये अपने बारे में ज़्यादा नहीं सोच पा रहे हैं कि आपके साथ शादी कर लें, घर बसा लें, बहुत सारी चीज़ें। तो ऐसा नहीं है कि आपके साथ ये स्ट्रॉन्ग कनेक्शन फील नहीं करते, फील करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं होता है ना कि इंसान अपने दिल की आवाज़ को दबाता है, तो ये अपने दिल की आवाज़ दबाने में बहुत एक्सपर्ट है और इन्होंने दबा ली है, आप इतना समझ लीजिए, इन्होंने दबा ली है। और एक बात ये है कि ये बहुत कंफ्यूज्ड हैं आपको लेकर, अभी ये आप पर इतना ट्रस्ट नहीं करते हैं। हाँ, ये अभी आप पर इतना ट्रस्ट नहीं करते हैं, ये मेल हो फीमेल हो, इन्हें लगता है कि हर इंसान मुखौटा लगाकर आता है, लगता है कि चार दिन बाद आप बदल जाओ फिर ज़िंदगी ख़राब हो, इससे अच्छा है हम जैसे चल रहे हैं हमें वैसे ही चलना है, ठीक है। तो ये है। बट हम आपको बताएं कि आपको होपलेस होने की ज़रूरत नहीं है। अगर वाकई आप इन्हें बहुत प्यार करते हैं, इनके साथ लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हैं, तो इन फ्यूचर ये आपके लिए एक्शन लेंगे। बिगिनिंग होने के बहुत ज़्यादा चांस है। इन फ्यूचर अगर आप अब से कम से कम छः सात महीने बाद इन्हें प्रपोज़ करेंगे तो हो सकता है कि ये आपके प्रपोज़ल को एक्सेप्ट कर लें, ये आपके प्रपोज़ल को एक्सेप्ट कर लेंगे, समझ रहे हैं। तो डियर, इधर जितने लोगों ने अपने क्रश के लिए ये पाइल नंबर टू चूज़ किया था तो उनके लिए कुछ खास नहीं है। बस हम इतना ही बताना चाहेंगे आपसे कि आपको लगता है कि पता नहीं उम्मीद है या फिर नहीं है, तो हम कहेंगे कि उम्मीद है लेकिन अभी नहीं है, ठीक है। अब चलिए हम बात करते हैं जो लोग अपने एक्स पार्टनर के लिए इस रीडिंग को देख रहे हैं, जिन्होंने आपका प्यार ठुकरा दिया है। हो सकता है कि आपके एक्स वाइफ हो, एक्स हस्बैंड हो, जिन्होंने कभी भी आपके प्यार की कद्र नहीं की है और आपको छोड़कर चले गए, क्योंकि इनके पास ऑप्शंस बहुत सारे थे और ये आपको इसी वजह से ऑप्शन की तरह ही ट्रीट करते थे। लेकिन अभी पता है, अभी ये पूरी तरीके से सुधर गए हैं, ये पूरी तरह से बदल गए हैं। और पता है, अभी ये आपसे बात करने के बारे में सोच रहे हैं। अगर इन्होंने आपको ब्लॉक कर रखा है तो ये बहुत जल्द आपको अनब्लॉक करेंगे। और अब ये समझ चुके हैं कि ये दुनिया में कितना भी भाग लें आपसे, इनकी लाइफ में कितने भी लोग आ जाएं, लेकिन इनकी destiny तो आप ही हैं। इनका भाग्य, इनकी किस्मत तो आपसे ही जुड़ी हुई है। और इस बात को डिवाइन ने इनसे लाइक इन्हें बहुत डीपली, बहुत डीपली Feel कराया है कि आपकी किस्मत और इनकी किस्मत जुड़ी हुई है। क्योंकि जब आप इनकी ज़िंदगी में रहते हैं ना, जब ये आपसे ढंग से बातचीत करते हैं तो आपसे इन्हें गुड न्यूज़ सुनने के लिए मिलती है, इनके काम में इन्हें काफ़ी सक्सेस मिलती है। लेकिन जब ये आपसे दूर चले जाते हैं तो सब कुछ इम्बैलेंस हो जाता है इनकी ज़िंदगी में। आप इतना समझ लीजिए, सब कुछ इम्बैलेंस हो जाता है। तो डियर, अभी ये समझ लीजिए कि ये आपके पास आने के बारे में सोच रहे हैं, आपके लिए स्ट्रांगली एक्शन लेने के बारे में सोच रहे हैं। और पता है, ये आपसे कहना चाहते हैं कि मैं बहुत कंफ्यूज्ड हूँ, मैं बहुत कंफ्यूज्ड हूँ इस बात से कि मेरी इतनी गलतियों के बाद आप मुझे एक्सेप्ट करोगे कि नहीं करोगे। क्योंकि हाँ, मैंने गलतियाँ बहुत की हैं, मैंने कभी भी तुम्हें वो प्यार नहीं दिया जो तुम डिज़र्व करते थे, मैंने कभी भी तुम्हारी कोई वैल्यू नहीं समझी, तुम्हें एज अ ऑप्शन की तरह ट्रीट किया हमेशा कि जब कोई नहीं मिला तो तुम तो फिर हो ही, इस तरीके से। लेकिन ट्रस्ट मी, मुझे अब बहुत सारी चीज़ों का एहसास हो चुका है, बहुत सारी चीज़ों का।
लेकिन हमें ऐसा लगता है कि अब आप इनका प्यार एक्सेप्ट करने के लिए रेडी नहीं हैं। आप करंट फीलिंग देख ज़रूर रहे हैं, करंट फीलिंग आप देख ज़रूर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अब आपको इन पर उस तरह से ट्रस्ट नहीं रहा, क्योंकि इनके जाने के बाद आप बहुत रोए हैं, आप बहुत तड़पे हैं। हम्म, जिस तरह से इन्होंने अचानक से आपसे रिश्ते ख़त्म किए, किसी और के पीछे चले गए, तो आप बहुत रोए थे कि कोई ऐसा कैसे कर सकता है, कोई ऐसा कैसे कर सकता है। लेकिन अब बताएं, ये सच में आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं। हाँ, और ये आपसे कहना चाहते हैं तुम मेरा सब कुछ हो, प्लीज़ फॉरगिव मी, मतलब मुझे माफ़ कर दो। मुझे ये यकीन हुआ कि मेरी दुनिया ही तुम हो। मैं लोगों से प्यार नहीं करती थी, प्यार नहीं करता था, सिर्फ शायद अट्रैक्शन था। वो कैसा भी अट्रैक्शन आप समझ लो कि मैं किसी मतलब की वजह से किसी के साथ चला जाता था, चली जाती थी, लेकिन मेरा जो ट्रू लव है वो आप ही हो। हाँ, और मुझे ये एहसास करने में थोड़ा वक्त लग गया, लेकिन मुझ पर यकीन करो, अब चाहे हमारे रिश्ते को कोई एक्सेप्ट करे या ना करे, लेकिन मैं इस रिश्ते को पूरा टाइम देना चाहती हूँ, पूरा टाइम देना चाहता हूँ। आप जो डिज़र्व करते हो मैं वो प्यार देना चाहता हूँ आपको, वो प्यार देना चाहती हूँ आपको। हम्म। इन्हें लगता है कि पता नहीं आप पास्ट की बातें भूलेंगे कि नहीं भूलेंगे। ये तो अपने पूरे पास्ट को भुलाकर आपके साथ न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, आपके लिए स्ट्रांगली एक्शन लेना चाहते हैं। पहले बहुत कन्फ्यूज़न थी, लेकिन अब इनकी कन्फ्यूज़न दूर हो चुकी है और कहीं ना कहीं ये आपकी साधना, आपकी तपस्या, आपके ध्यान, आपके अनुष्ठान का असर है इनके ऊपर। हाँ, लेकिन अभी हमें आप में से बहुत सारे लोगों के लिए ऐसा लग रहा है कि शायद अब बहुत देर हो चुकी है। ये जब आ रहे हैं ना आपकी ज़िंदगी में, बहुत देर हो चुकी है। या तो आपके फैमिली वाले आपकी शादी कहीं और कराना चाह रहे हैं, या तो अब आप इन पर उस तरह से विश्वास नहीं करते जिस तरह से आप इन पे पहले विश्वास किया करते थे, जिस तरह से आप इन पर पहले जान छिड़कते थे। अब आपको लगता है कि अब शायद ये वो विश्वास कभी जीत नहीं पाएंगे। हाँ, ये वो विश्वास कभी जीत नहीं पाएंगे जो इन्होंने तोड़ा है। हम आपको एक बात बताएं, इस रिश्ते में बाहरी लोगों का इन्वॉल्वमेंट भी बहुत ज़्यादा है और इस रिश्ते में नेगेटिविटी भी बहुत ज़्यादा है।
समझ रहे हैं? जिस रिश्ते में नेगेटिविटी होती है वो रिलेशनशिप बहुत समय तक स्टेबल नहीं रह सकता, उस रिश्ते का टूटना तय ही होता है। हाँ, मतलब कि ट्रस्ट इशू इन्हें बहुत पहले से थे आपको लेकर, और फिर बाद में ये इस तरह की हरकतें करने लगे अपने ट्रस्ट इशू की वजह से कि फिर आपको इन पर ट्रस्ट इशू हो गया। होता है ना कि ये आपको गलत समझते थे और इनके अंदर एक बदले की भावना कि मुझे चीट कर रही है, मुझे चीट कर रहा है, अब मैं भी इसे करके दिखाऊंगी, मैं भी इसे करके दिखाऊंगा, ठीक है। और इसके चक्कर में इन्होंने जो प्यार था, जो ट्रस्ट था आपके अंदर इनके लिए, वो सब खो चुके हैं ये। अब आप इनको एज अ फ्रेंड एक्सेप्ट कर सकते हैं, इनकी केयर भी करेंगे, लेकिन इन पर उस तरह से आप विश्वास कभी नहीं कर पाएंगे। हमें ऐसा लगता है कि आप में से काफ़ी लोग शायद बहुत समय से मेडिटेशन वगैरह कर रहे हैं, और जब सडनली आप दोनों के दरमियान ब्रेकअप हुआ, सडनली जब ये आपको छोड़ कर गए तो आपका दिल टूटा, लेकिन आप संभल गए, कैसे न कैसे आप संभल गए। आपने डिवाइन को सरेंडर कर दिया। आप रोए तो सही बहुत ज़्यादा कि आपने अपना सब कुछ खो दिया, जिस इंसान के लिए आपने इतनी बदनामी सही, जिस इंसान के लिए आपने दुनिया भर की बातें सुनी लोगों की, ठीक है, जिस इंसान के लिए आपने क्या नहीं किया, और जब वही इंसान आपको बेवकूफ़ समझे और वही इंसान आपकी पीठ पीछे लाइक दूसरों के साथ, समझ रहे हैं ना आप, दूसरों के साथ घूमे और आपको दिखाए और ये भी कहे कि तुम गलत सोचते हो, तुम झूठे हो, तुम कितना गलत सोचते हो, तो बहुत तकलीफ़ होती है कि इंट्यूशन बोलती थी कि आपको चीट कर रहा है, लेकिन फिर भी वो आपको झूठा ठहराते, फिर भी वो आपको नीचा दिखाते थे कि तुम्हारी सोच बहुत गंदी है, तुम बहुत गंदा सोचते हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन फाइनली आपके सामने उनका सच आ ही गया और उसके बाद आपने सोच लिया कि अब आप इनके पीछे नहीं भागेंगे, अब आप इनके लिए नहीं रोएंगे। और हमें ऐसा भी लगता है कि शायद आपने वहाँ से कहीं और शिफ्ट कर लिया, जैसे कि आपने रिश्ते से मूव ऑन ही कर लिया, ठीक है, लेकिन उनकी यादें फिर भी आपको जीने नहीं देती थी। फिर शायद आप टैरो से कनेक्ट हो गए, फिर आपको ये लगा कि कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई उन्हें ब्लैकमेल कर रहा हो, कहीं ऐसा तो नहीं कि किसी नेगेटिव इंसान के चक्कर में फंस गए हों, किसी ने ब्लैक मैजिक तो नहीं कर दिया। फिर आप उनकी हीलिंग करने लगे, आप उनकी डिस्टेंस हीलिंग करने लगे और उसी डिस्टेंस हीलिंग का ये प्रभाव हुआ कि उनके अंदर आपका प्यार जगा, उनके अंदर जो आपके लिए प्यार मर गया था ना, वो दोबारा से जगा। और इसी वजह से दुनिया में किसी से भी ये डरेंगे नहीं और कभी भी आपके साथ बुरा व्यवहार नहीं करेंगे, आपके लिए दुनिया से लड़ जाएंगे, आप जो कहोगे वो सब कुछ करने के लिए रेडी हैं ये। बस अब ये इतना चाहते हैं कि आप इन्हें एक्सेप्ट कर लो। अब देखिए, यहाँ पर आपकी इच्छा है, यहाँ पर आपकी इच्छा है इन्हें एक्सेप्ट करना या फिर ना करना। ऐसा नहीं है कि जब आपने मूव ऑन किया तो इन्होंने आपको भूलने की कोशिश नहीं की, इन्होंने आपको भूलने की बहुत कोशिशें की, लेकिन इनकी कोशिशें कामयाब नहीं हुई क्योंकि आप इन्हें मैनिफेस्ट कर रहे थे इस वजह से। और जब हम किसी को मैनिफेस्ट करते हैं ना तो फिर वो हमें चाह कर भी नहीं भूल सकता। एक समय पर इनके साथ ऐसा हुआ कि आप तो बात नहीं कर रहे थे, लेकिन हर जगह पर इन्हें आपका नाम दिखाई देता, आपसे रिलेटेड चीज़ें इन्हें सुनने के लिए मिलती, आपके सपने इन्हें आने लगे, ये बहुत ज़्यादा परेशान होने लगे कि वो क्यों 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 मुझे दिखाई दे रही है, क्यों दिखाई दे रहा है, अब मैं क्या करूँ। इस वजह से मजबूरी में आकर इन्हें ये लगा कि शायद उसके साथ मेरा कुछ वाकई स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है। और फिर इन्हें धीरे धीरे एहसास हुआ कि वो मेरा ट्रू लव है, वो मेरा सच्चा प्यार है, बाकी तो हर किसी से शायद मेरा अट्रैक्शन था। आपसे दूर होते ही धीरे धीरे जो थर्ड पार्टीज़ थी इनकी ज़िंदगी में, जिनके लिए आपको छोड़ कर गए थे, वो भी इनसे किनारा काटने लगी, वो भी धीरे धीरे इनसे दूर चली गई और फिर ये तन्हा रह गए, फिर ये अकेले रह गए। अगर वो आपसे दूर रहते हैं तो वो आपके पास आने के बारे में सोच रहे हैं। इधर एज डिफरेंस भी है, कुछ लोगों का लॉन्ग डिस्टेंस भी है, इंटरकास्ट इशू, रिलीजन इशू बहुत स्ट्रांग है, ठीक है। अगर आप मैरिड हैं तो फैमिली इशू भी है और थर्ड पार्टी इशू भी है, और आप लोगों को अलग करने में उनका भी कहीं ना कहीं रोल रहा है, ठीक है। लेकिन कहते हैं ना कि जो जीवन साथी है वही ज़िंदगी भर साथ निभाता है, और लोग साथ नहीं निभाते, और लोग बहुत हद तक स्वार्थ में ही साथ निभाते हैं। तो ये इन्हें एहसास हुआ कि जब आप इनकी ज़िंदगी में नहीं थे ना, तो इनकी ज़िंदगी कितनी बदतर हो चुकी थी, क्योंकि जब तक आप थे तब तक लोग इनके आगे पीछे घूमते थे, सिर्फ ये दिखाने के लिए कि आपसे बेहतर वो है, समझ रहे हैं, सिर्फ नीचा दिखाने के लिए कंपेयर करते थे। लेकिन जब आप इनकी ज़िंदगी से चले आए ना, तो फिर कोई इनको पूछता तक नहीं था कि भाई तुम कहाँ पड़े हो, तुम ज़िंदा हो, मर गए, खाना खाया नहीं खाया। फिर वो जो कंपैरिजन था ना, अब वो रहा नहीं, तो मिस्ट्री ख़त्म हो गई। और ये समझ लीजिए कि उसके बाद धीरे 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 इन्हें एहसास हुआ कि इन्होंने कितनी बड़ी गलती की है। दूसरों की बातों में आकर, दूसरों के चक्कर में आकर इन्होंने अपना प्यार खो दिया, अपना परिवार तोड़ दिया। और इसी वजह से अब ये आपकी ज़िंदगी में बहुत जल्द आना चाहते हैं, आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं, क्योंकि इन्हें अफसोस हो चुका है। अब बाकी आपकी इच्छा है कि आपको इन्हें एक्सेप्ट करना है कि नहीं करना है, ठीक है। I hope आप समझ गए होंगे। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में मत सोचिए, क्योंकि डियर लोगों का काम तो देखिए कहना ही होता है, वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे, आपको लोगों की नहीं अपनी परवाह करनी है, अपने खुशियों की परवाह करनी है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट भी कर सकते हैं, ठीक है। जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर थ्री, कैसे हैं आप? I hope आप बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल spiritual love double one double one में। डियर, आपने जिनके बारे में सोचकर पाइल नंबर थ्री चूज़ किया है, आप जानना चाहते हैं कि इनके दिल दिमाग में क्या चलता है आपको लेकर। हम्म, क्या सोच रहे हैं ये, इनकी करंट फीलिंग्स क्या हैं आपके लिए। सबसे पहले तो हम इधर बताएं, लॉन्ग डिस्टेंस है बहुत सारे लोगों के दरमियान, एज डिफरेंस भी है, समझ रहे हैं, एज डिफरेंस भी है, थोड़ा बहुत फिनेंशियल इशू भी है, इंटरकास्ट इशू भी हो सकता है, रिलीजन इशू भी हो सकता है। हम्म, लेकिन ये जो पर्सन है ना, ये आपको बहुत प्यार करते हैं। ये कोई भी हो, ये आपको बहुत प्यार करते हैं, लेकिन अपना प्यार, अपना प्यार जाहिर नहीं कर पाते, अपना प्यार आपके सामने बयां नहीं कर पाते। ये आपको बहुत समय से स्टॉक कर रहे हैं सोशल मीडिया पर, हर जगह जहाँ जहाँ पर आपकी आईडी है, हम्म, इंस्टाग्राम पे, स्नैपचैट पे, फेसबुक पे, और जो जो भी होता है, हर जगह, हर जगह ये आपको स्टॉक करते हैं। ये आपके चक्कर में खबरी लाल बने फिर रहे हैं, समझ रहे हैं। बस इन्हें आपकी खबर चाहिए, कहीं से भी मिले, कैसे भी मिले। पता है क्यों? क्योंकि ये पर्सन पागल है आपके लिए, बहुत ज़्यादा। दिन रात आपके बारे में सोचते रहते हैं, दूसरों से पूछते रहते हैं। और पता है, आपकी पर्सनालिटी से ये इस कदर अट्रैक्ट है कि हम क्या बताएं। अब ये सब कुछ पता है किसका कमाल है? आपकी स्पिरिचुअलिटी का। आप बहुत spiritual person. Dear pile number three, आप बहुत बहुत ही ज़्यादा स्पिरिचुअल इंसान हैं, आप एक डिवाइन सोल हैं। और ये खूबसूरती, ये रूप रंग, ये निखार, ये बिहेवियर, ये नेचर, ये तो है ही आकर्षण का केंद्र। जो इससे भी बड़ा है ना, वो आपका अध्यात्म है। क्योंकि आपका ऑरा इतना स्ट्रांग है, इतना स्ट्रांग है, जिसकी वजह से ये क्या हर इंसान आपकी तरफ अट्रैक्ट होता है। आपकी एनर्जी बहुत बैलेंस्ड है। आप अंदर से, हम क्या बताएं, कितने एनर्जेटिक हो चुके हैं। आपके अंदर से एक, एक ऊर्जा का प्रवाह हमेशा बहता रहता है, एक ऊर्जा प्रवाहित होती रहती है।
आप नेचर लविंग होंगे हंड्रेड परसेंट। इधर साइन और एलिमेंट्स की बात करें, इधर टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन बहुत स्ट्रांग है, वृषभ कन्या मकर राशि, कैंसर स्कॉर्पियो पाइसेस बहुत स्ट्रांग है, कर्क वृश्चिक मीन राशि, एरीज लियो सजिटेरियस भी है, लेकिन जेमिनाई लिब्रा एक्वेरियस यहाँ पर बहुत कम है। ये जो पर्सन है, हो सकता है कि आ, ये आपके फॉलोवर हों। हाँ, आप लाइक सेलिब्रिटी टाइप हैं, आपको बहुत सारे लोग जानते हैं, या फिर ये आपके कोई फ्रेंड हो सकते हैं, आपके कोई क्लोज फ्रेंड हैं, लेकिन आ, आपको बहुत समय से पसंद करते हैं, आपको बहुत समय से लाइक करते हैं, बट इनकी कभी हिम्मत नहीं हुई आपसे कहने की कि आई लाइक you, उस तरीके से। ये आपसे शादी करना चाहते हैं, ये आपको प्रपोज़ करना चाहते हैं, ये आपसे दिल की सारी बातें कहना चाहते हैं, लेकिन ये कंफ्यूज हो जाते हैं, थोड़ा सा परेशान हो जाते हैं। क्यों पता है? वो सॉन्ग है ना, मैं तेरे काबिल हूँ या तेरे काबिल नहीं। ये आपको देखते हुए और ख़ुद को देखते हुए दूर दूर तक जोड़ी मैच नहीं कर पाते। इन्हें लगता है कि आप कहाँ मैं कहाँ, इससे अच्छा है कि दूर से ही चाहो, इन्हें दूर से ही चाहो। ये आपको उस तरह से पाना नहीं चाहते हैं, समझ रहे हैं? आपको प्यार करते हैं, अगर आपकी मंजूरी हो, अगर आप चाहें तो ये आपसे शादी कर सकते हैं, समझ रहे हैं? ये तो चाहते हैं आपसे शादी करना, लेकिन कोई ज़िद नहीं है। बस ये आपको बहुत बहुत समय से चाहते हैं, दिन रात आपके बारे में सोचते रहते हैं, आप कितने प्यारे हो, आप कितने क्यूट हो, कितने इनोसेंट हो। जैसे कि कोई दंद फंद, कोई चालाकी, कोई चतुराई, उस तरह की चीज़ें, गंदी आदतें कुछ भी नहीं हैं आपके अंदर। इन्हें लगता है कि आज के टाइम पर कोई इतना प्योर कैसे हो सकता है, और आपकी जो प्योरिटी है ना, वो इन्हें अट्रैक्ट करती है बहुत ज़्यादा। इन्हें लगता है कि कैसे मुझे तुम मिल गए, किस्मत पे आए ना यकीन, समझ रहे हैं? इन्हें लगता है कि आ, आप इन्हें कैसे मिल गए, क्योंकि हो सकता है कि आप इनसे काफ़ी बातचीत करते हो, इनको देखकर, इनकी बातें सुनकर आपको कई बार ऐसा फील हुआ होगा कि शायद इसके मन में मेरे लिए कुछ है। हाँ, लेकिन इन्होंने तुरंत छुपा लिया होगा। अगर आपने कभी कहा हो कि अच्छा मुझे पसंद करते हो, तो इन्होंने कहा नहीं नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। <laughs> एक बात और, इन्हें ऐसा भी लगता है कि वैसे भी मैं इनके काबिल नहीं हूँ, मैं डिज़र्व नहीं करता इतना पॉजिटिव इंसान, इतना अच्छा इंसान, और आप तो इनसे बहुत अच्छा इंसान डिज़र्व करते हो जो आपके टाइप का हो। इन्हें लगता है कि ये आपके टाइप के नहीं है क्योंकि आप बहुत स्पिरिचुअल हैं, है ना, और स्पिरिचुअलिटी से रिलेटेड ही आपको चीज़ें पसंद आती हैं। और जो इंसान स्पिरिचुअल होते हैं, धार्मिक होते हैं, आध्यात्मिक होते हैं, उनसे आप बहुत खुश होते हैं मिलकर, उनसे आप अट्रैक्ट होते हैं। और ये स्पिरिचुअल नहीं है, इनके पास इतनी नॉलेज नहीं है, इतना ज्ञान नहीं है, तो इन्हें ये लगता है कि हम्म, हम्म, मैं मतलब मैं आपके काबिल नहीं हूँ। और इन्हें लगता है कि शायद आपकी लाइफ में कोई और है, शायद आपकी लाइफ में कोई और है जिससे आप बहुत पसंद करते होंगे। इन्हें लगता है कि ये आपको पसंद करते हैं और आप किसी और को पसंद करते हैं, पर फिर भी इन्हें इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पता है, आप इन्हें ऐसा समझिए जैसे कि ये आपके एक स्टूडेंट हैं। हाँ, ये आपसे बहुत कुछ सीख रहे हैं। हो सकता है कि आप लोग आ, किसी एक ही प्रोजेक्ट पे साथ काम कर रहे हों, ये आपकी असिस्टेंट हों, कुछ ऐसा। मतलब इन्हें आपसे बहुत कुछ सीखने के लिए मिला है अब तक, इन्होंने आपसे बहुत कुछ सीखा है, आप इनकी इंस्पिरेशन हो, समझ रहे हैं? ये आपसे बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड हैं। पहले इनकी ज़िंदगी कुछ और हुआ करती थी, पहले ये किसी और तरह का ख्याल रखते थे अपने मन में, लेकिन जब से आप मिले हैं ना, इन्हें जैसे कि एक बल मिला है, एक ताकत मिली, जैसे कोई इन्हें मोटिवेट करता है। आपकी बातें इनको ज़िंदगी जीने का एक नया रास्ता दिखाती हैं, समझ रहे हैं? पहले आप जैसा इंसान इन्हें कभी मिला ही नहीं था। प्यार क्या होता है, ट्रू लव क्या होता है, ये सारी चीज़ें इन्हें आपसे पता चली हैं। और हमें ऐसा लगता है कि जो पर्सन है, कभी ये अपनी ज़िंदगी में बहुत परेशान थे, कभी बहुत टूट गए थे, बहुत होपलेस हो गए थे किसी चीज़ में, करियर को लेकर, किसी पर्सन को लेकर, तो आपने इन्हें ज़िंदगी जीना सिखाया है, आपने इन्हें ज़िंदगी का सही मतलब समझाया है। उस टाइम पर आपने इन्हें संभाला था, तो इन्हें यही लगता है कि आप एक हीलर हो और आप इन जैसे कई लोगों को संभालते हो, लेकिन तब से ये आपके दीवाने हो गए। हाँ, कभी-कभी कुछ पेशेंट ऐसे होते हैं जो अपनी नर्स के, अपनी डॉक्टर के दीवाने हो जाते हैं, समझ रहे हैं? तो ऐसे ही ये एक ऐसे पेशेंट हैं जो आपके दीवाने हैं। आप इनके डॉक्टर हो, आप इनके टीचर हो, आप इनके लाइक सब कुछ हो। ये बस ये सोचते हैं कि आप एक डिवाइन सोल हो, आपके अंदर कितनी स्ट्रेंथ है, कितनी पावर है, कितने सुलझे हुए इंसान हो, हर चीज़ का आपको कितना एक्सपीरियंस है। और आप इन्हें जो भी कभी सजेशन देते हो, जिसको भी आप जो एडवाइस देते हो, कितनी सही होती है।
ये सारी चीज़ें। ये कभी-कभी सोचते हैं कि आपको प्रपोज़ कर दें, आपको प्रपोज़ कर दें, लेकिन इन्हें लगता है कि नहीं, शायद हमारा कोई कनेक्शन नहीं है, शायद हमारा कोई मैच नहीं है, कहाँ ज़मीन कहाँ आसमान। लेकिन पता है इनकी जो फीलिंग है, चलिए उस हिसाब से हम आपको एक सॉन्ग सुना देते हैं। ये आपसे कहें ना कहें, क्योंकि अपनी फीलिंग्स छुपाते हैं आपको देखकर। ये दिन रात आपके बारे में सोचते हैं, आपके पिक्चर्स देखते रहते हैं, आपके वीडियोस अगर आप रील्स वगैरह बनाते हैं तो वो देखते रहते हैं, लेकिन हर जगह आपको स्टॉक करते हैं। बट आप जब भी इनसे बात करने की कोशिश करोगे तो ये छुपा लेंगे, अपनी फीलिंग्स छुपा लेंगे। इन्हें लगता है कि जितना ये आपको चाहते हैं ना, इतना शायद आपको कभी कोई चाह नहीं सकेगा। हम्म। और ये आपके साथ एक सोलमेट कनेक्शन Feel करते हैं। इन्हें लगता है कि इतने दीवाने तो ये ज़िंदगी में कभी किसी के ना हुए, इतने पागल तो ये कभी किसी के लिए नहीं हुए। कुछ तो है आप में ऐसी कशिश, कुछ तो है आप में ऐसी बात जिसकी वजह से ये पागल रहते हैं आपके चक्कर में। और इनकी ज़िंदगी में कोई नहीं है। ये हम सच कहें तो जैसे कि वन साइडेड लव होता है ना, इनका प्यार भी वन साइडेड है। हाँ, इनका प्यार भी, और आप अच्छी तरह से जानते हैं, आप अच्छी तरह से जानते हैं कि ये आपको पसंद करते हैं, आप अच्छे से जानते हैं। और हमें बहुत हद तक ऐसा लगता है कि आप भी इन्हें पसंद करते हैं, आप भी इनके बारे में सोच, लेकिन आप इनसे कहते नहीं हैं। अब कोई पर्सन स्पिरिचुअल हो, मेडिटेशन करता हो, तो उसकी इंट्यूशन इतनी स्ट्रांग होती है कि उससे कुछ छुपाया नहीं जा सकता। ये आपसे भला कुछ कैसे छुपा सकते हैं, लेकिन बस आप भी ये सोचते हो कि काश ये भी आपकी तरह होते, है ना, काश ये भी आपकी तरह होते तो फिर कभी कोई दिक्कत नहीं थी। हाँ, ये इंसान आपके लेवल का नहीं है, लेकिन ये बहुत ये बहुत मैच्योर नहीं है, बट ये ऐसा इंसान भी नहीं है जो बहुत होते हैं ना कि फ्रॉडियल होते हैं, बड़ी-बड़ी बातें फेंक लेते हैं, उन्हें लगता है कि बस चार दिन बस इम्प्रेस करने में लगा देते हैं, उसके बाद फिर कोई मतलब नहीं रह जाता। ये इंसान बहुत लॉयल रहेंगे आपके लिए, ये समझ लीजिए। ये स्पिरिचुअल नहीं है, ये बहुत टैलेंटेड नहीं है, इनके अंदर बहुत टैलेंट नहीं है। हो सकता है कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आप अपने हमसफ़र में पाना चाहते हैं, वो इनके अंदर आपको ना मिले, लेकिन ये ज़िंदगी भर आपको प्यार करेंगे, आपकी रेस्पेक्ट करेंगे और आपको इज़्ज़त की ज़िंदगी दे सकेंगे। इतना, इतने के लिए तो ये बहुत अच्छे हैं और पूरी ज़िंदगी आपके लिए लॉयल रहेंगे। ये ऐसे इंसान नहीं है कि भाई आपसे शादी हो गई उसके बाद मिस्ट्री ख़त्म और फिर इनकी ज़िंदगी में कोई और, नहीं, ये बहुत ही अच्छे इंसान हैं और ये आपको एक एंजल की तरह देखते हैं। इन्हें लगता है कि आप एक एंजल हो जो हर किसी की समस्याओं का समाधान करते रहते हो। आपकी वॉइस इन्हें बहुत अच्छी लगती है।
ये आपसे कहना चाहते हैं कि आप मुझे बहुत अच्छे लगते हो क्योंकि आपकी वॉइस मुझे बहुत अच्छी लगती है। हाँ, हम इनकी फीलिंग्स के हिसाब से सॉन्ग सुनाने वाले थे ना, चलिए सुनाते हैं। आंखें बंद करिए आप। तेरी उम्मीद तेरा इंतज़ार करते हैं, तेरी उम्मीद तेरा इंतज़ार करते हैं। ऐ सनम हम तो सिर्फ तुमसे प्यार करते हैं। ऐ सनम हम तो सिर्फ तुमसे प्यार करते हैं। जाने मन हम भी तुम पे जान निसार करते हैं। जाने मन हम भी तुम पे जान निसार करते हैं। ऐ सनम हम तो सिर्फ तुमसे प्यार करते हैं। ऐ सनम हम तो सिर्फ तुमसे प्यार करते हैं। ख्वाब आँखों में अब नहीं आते, अब तो पलकों में तुम समाए हो। हर घड़ी साथ साथ रहते हो, दिल की दुनिया में घर बनाए हो। दिल की दुनिया में घर बसाए हो। तेरी हर बात पे हम एतबार करते हैं। तेरी हर बात पे हम एतबार करते हैं।
ऐ सनम हम तो सिर्फ तुमसे प्यार करते हैं, ऐ सनम हम तो सिर्फ तुमसे प्यार करते हैं। हम्म? तेरी उम्मीद तेरा इंतज़ार करते हैं, ऐ सनम हम तो सिर्फ तुमसे प्यार करते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ आपसे प्यार करते हैं। ख्वाब आँखों में अब नहीं आते, ख्वाब आँखों में अब नहीं आते, अब तो पलकों में तुम समाये हो। हर घड़ी साथ साथ रहते हो, दिल की दुनिया में घर बनाए हो, दिल की दुनिया में घर बसाए हो। तेरी हर बात पे हम एतबार करते हैं, आप जो भी बोलो उसे ये आंख बंद करके मानते हैं, ये समझ लीजिए। तेरी हर बात पे हम एतबार करते हैं, ऐ सनम हम तो सिर्फ तुमसे प्यार करते हैं, ऐ सनम हम तो सिर्फ तुमसे प्यार करते हैं। हम्म? इनकी जो एज है, आ, हमें ऐसा लगता है कुछ लोगों के लिए कि ट्वेंटी फाइव प्लस इनकी एज हो सकती है। कुछ लोगों के लिए हमें लगता है कि थर्टी फाइव प्लस इनकी एज है। लॉन्ग डिस्टेंस बहुत स्ट्रॉन्ग है, मतलब आपसे दूर रहते हैं ये, लेकिन ये आपको वाकई एक डिवाइन सोल समझते हैं और इन्हें ऐसा लगता है कि ब्रह्मांड की जो पॉजिटिव स्पिरिट्स हैं, जो ऊर्जाएं हैं, वो आपका सपोर्ट करती हैं, वो हमेशा आपके साथ रहती हैं। जैसे कि एक दिव्य ऊर्जा को ये आपके साथ महसूस करते हैं, आपके आसपास महसूस करते हैं। हम्म। इन्होंने शायद अभी कुछ दिन पहले आपसे कोई मतलब कुछ हो सकता है कुछ बोल दिया हो, तो कुछ चीज़ के लिए सॉरी बोल रहे हैं। हमें नहीं पता कि सॉरी किस लिए बोल रहे हैं, आप हमें बताएंगे अगर आपके फ्रेंड हैं ये, ठीक है। तो कुछ चीज़ों के लिए सॉरी हैं आपसे, मतलब माफ़ी मांगना चाहते हैं कि ये मुझसे गलती हो गई तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो। लेकिन इनका जो प्यार है वो बहुत सच्चा है आपके लिए, बहुत ज़्यादा। हम्म? इनसे बहुत सारे लोग कहते हैं कि प्रपोज़ कर दो, जब इतना चाहती हो, इतना चाहते हो तो फिर कह दो अपने दिल की बात। लेकिन इन्हें ये लगता है कि कहीं आपको प्रपोज़ कर दिया तो आपकी दोस्ती भी ये खो ना दें, इस वजह से ये अपने दिल की बात अपने ही दिल के अंदर रखते हैं। लेकिन ये सच है कि आपसे बहुत प्यार करते हैं और आपके आने से इनकी ज़िंदगी में जो गजब का परिवर्तन हुआ है, जो बदलाव हुआ है इनकी सोच में, इनकी समझ में, उसके लिए सदा आपके शुक्रगुजार रहेंगे। पहले ये लाइफ से बहुत डीमोटिवेट हो गए थे, इनकी फैमिली को लेकर भी बहुत ज़्यादा डीमोटिवेट हो गए थे, बहुत सारी चीज़ों को लेकर, लेकिन आपने इन्हें संभाला है। और आपकी फीलिंग्स हम देखते हैं इनके लिए तो आप भी इन्हें पसंद करते हैं कहीं ना कहीं, लेकिन आपका ऐसा लगता है बहुत केयरलेस इंसान है।
बहुत हद तक ठीक हैं, लेकिन कुछ मामलों में बहुत केयरलेस हैं ये और अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटियों को, अपनी ज़िम्मेदारियों को समझते नहीं हैं। बस आपको ये लगता है कि इनकी जो एनर्जी है वो इमेच्योर एनर्जी है, पता नहीं आज ये ऐसा बोल रहे हैं, कल पता नहीं कैसा बोलेंगे, और कहीं ऐसा ना हो कि इन फ्यूचर अगर आप इनके साथ लाइफ में आगे बढ़ जाओ तो फिर ये बदल जाए। आपको कभी-कभी इनको लेकर इनसिक्योरिटी फील होती है, जैसे कि आज तो ये आप पर मर मिट रहे हैं, आज तो आप पर जान छिड़क रहे हैं, लेकिन इन फ्यूचर पता नहीं क्या करेंगे ये। इसी वजह से जैसे आप इन पर इतना ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं। आपको लगता है कि इतनी जल्दी ज़िंदगी का कोई भी फैसला नहीं लेना चाहिए और भी सोचना समझना चाहिए। आपको पता है, आपके लिए तो ये बहुत जल्द मेडिटेशन वगैरह भी करना शुरू कर देंगे। हाँ, अभी अभी इन्हें लगता है कि मुझे इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन धीरे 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 करके ये भी मेडिटेशन करने ही लग जाएंगे, देखना। और ये आपकी उम्मीदों पर खरा उतरने की पूरी कोशिश करेंगे। ये आपको वैसा ही बनकर दिखाएंगे जैसा कि आपको पसंद है। हम्म, बहुत सारी चीज़ों के लिए। लेकिन बस होता है ना कि इंसान की थोड़ी सी अपनी पसंद नापसंद होती है, और आप इन्हें बहुत पसंद हैं, हर तरह से आप इन्हें बहुत पसंद हैं। स्पिरिचुअलिटी में ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन हाँ, इंटरेस्ट हो या फिर ना हो, बट आपके लिए ये सब कुछ करने के लिए रेडी हैं, इतना समझ लीजिए। तो डियर, हमें तो ऐसा ही लगा कि ये कोई एक्स पर्सन नहीं है, शायद आपके कोई दोस्त हैं या फिर आपके असिस्टेंट हैं, आपके स्टूडेंट हैं, आपके टीचर हैं, कुछ ऐसा फील हुआ। तो प्लीज़ आप हमें कमेंट करके बताइए कि ये रीडिंग आपसे कितने परसेंट रेजोनेट हुई, क्योंकि ऐसी एनर्जी कभी-कभी आती है। एक्स, एक्स पार्टनर की एनर्जी तो बहुत आती है, लेकिन हमें ऐसा लगता है कि हर कोई एक्स में ही थोड़ी ना उलझा रहता है, लाइफ में हर कोई आगे बढ़ता है, है ना। तो कहीं ना कहीं ज़रूरी थोड़ी ना है कि डेली डेली आप अपने एक्स के लिए ही रीडिंग देखेंगे, आप किसी न्यू पर्सन के लिए भी देख सकते हैं। तो आप हमें अगर बताएंगे ना कि ये रीडिंग आपसे कितने परसेंट रेजोनेट हुई, तो हमें एक मोटिवेशन मिलेगा, है ना। तो I hope आप समझ गए होंगे। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए, कौन क्या कहता है इस बारे में मत सोचिए, क्योंकि डियर लोगों का काम कहना ही होता है, वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। आपको लोगों की नहीं अपनी परवाह करनी है, अपने खुशियों की परवाह करनी है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट भी कर सकते हैं, ठीक है। जय श्री कृष्णा। आप सभी के हृदय में बैठे परमात्मा को हमारा सादर प्रणाम। ओम मणि पद्मे हम, ओम साई राम।